Hello everyone, welcome to my channel आज की इस वीडियो में हम कुछ different try करने वाले हैं So आज मैं कुछ free hand art try करने वाली हूँ इस magic scratch book पर जो की local stationary पर भी available है So इसकी packaging कुछ इस तरह से है इसके साथ हमें एक wooden stick मिलता है scratch करने के लिए So आप में से कुछ लोगों ने इसका use पहले किया होगा अगर किया है तो comment section पर ज़रूर बताएं यह आपको market में 50 to 70 rupees में मिल जाता है which is a very good deal Now let's see किसके papers कैसे होते हैं So इसकी हर एक page में यह black coated layer है जिसका texture बिल्कुल wax की तरह है Now let's see how it works आप कोई भी random design या pattern इस पर बना सकते है हम इस पर कोई भी design इस तरह से scratch करना है और black वाले part को scratch करके remove करना है and you can see how beautifully the colors are coming out सबस पहले मैंने हाथ को free कर लिया है कुछ भी random design draw करके अगर आप घर पर बोर हो रहे हैं या कोई भी art form try करना चाते हैं तो आप इसे जरूर try करें It is very satisfying मैंने इसे first time try किया and मुझे ये बनाने में बहुत मजा आ रहा है और आप देख सकते हैं कि इसमें colors के कितने shades है और यही तो magic है इस book में हम जैसे जैसे इसे scratch करते जाएंगे हमें new colors मिलते जाएंगे Now let's explore our first art So मैं यहाँ butterfly बनाने की कोशिश कर रही हूँ Let's see यह कैसा बनता है So जब भी हम कोई art form try करते हैं या कोई drawing करते हैं तो हम black color से outline करते हैं Right? But यहाँ हमें कुछ different करना है Outline को हमें छोड़ना है जो की है black part And बाकी के parts को हम scratch करके remove कर लेंगे So basically हमें color वाले part को पूरा scratch करना है And outline को हमें छोड़ना है And the process is very easy मैंने इस video को काफे simple रखा है कि हम किस तरह से इस scratch book का use कर सकते हैं हम जैसे जैसे इसमें details add करते चाहेंगे यह और भी अच्छा लगीगा Also हम इसके border को भी थोड़ा ठीक कर लेंगे अब मैंने यहां कुछ dot add कर लिया है जैसा की butterfly में होता है So कुछ इस तरह से हमारा पहला art piece ready है अब next हम बनाते हैं एक cute सा cupcake So मैंने इसका outline draw कर लिया है अब हम इसमें चोटे चोटे जो भी details हैं वो add कर लेंगे So मैंने आज इसमें बहुत ही basic से art pieces बनाए हैं ताकि कोई भी इसे recreate कर सके आप इसमें कोई भी चीज बना सकते हैं लाइक teddy bear, unicorn आपका जो भी favorite हो आप इंग बर इसे try ज़रूर करिएगा और बच्चों के लिए तो ये और भी बढ़िया है उन्हें इसमें new art explore करने में बहुत मज़ा आएगा So cup cake के upper part को हम इस तरह से scratch करके colorful बना लेंगे So आज के दोनों art pieces में मैंने ऐसे pieces बनाए हैं जिसमें already multi color होता ही है I mean random colors होते हैं like butterfly and cup cake आगे के videos में मैं और कुछ art explore करने वाली हूँ So stay tuned And that's it for today's video See you guys in my next video Till then bye bye and don't forget to like share and subscribe